Hello everyone, welcome to my channel. My name is Aparna and in today's video we are going to uh, talk about vaccine. ठीक है, आज हम लोग vaccine के बारे में देखेंगे। सभी लोगों ने देखा होगा पूरी दुनिया जो है वो vaccine, कोरोना वायरस की vaccine ढूँढने में लगी हुई है और बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे माइंड में आते हैं, जैसे जैसे कि vaccine क्या होता है या फिर vaccine तो अभी नहीं आई है लेकिन उसके बाद भी कैसे लोग जो हैं वो ठीक हो रहे हैं। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आज इस वीडियो में मैं आपको दूंगी। सो मूव करते हैं, पहले vaccine क्या होता है। ठीक है, उससे पहले मैं आपको क्वेश्चन जो सेकंड क्वेश्चन था उसका आंसर बता देती हूँ कि लोग ठीक तो हो रहे हैं, ठीक है, vaccine नहीं आई है लेकिन उसके बाद भी लोग ठीक हो रहे हैं। ठीक है, तो vaccine क्या है आपका, vaccine एक पहले से एक एडवांस प्रिपरेशन रहता है ताकि कि वो आपकी बॉडी पे जब जाएगा, vaccine जब आपको लगेगा तो वो आपको वो वायरस जो भी या फिर वो जो डिसीज़ है उसको होने से रोकेगा। ठीक है, पहले ही रोक देगा। और जो लोग ठीक हो रहे हैं, ठीक है, जो लोग ठीक हो रहे हैं वो क्या है, कुछ मेडिसिन्स वगैरह से या फिर उनकी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने के बाद में वो ठीक हो रहे हैं। ठीक है, दोनों ही क्या है, अलग-अलग है। जैसे कि जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे आप क्या ले सकते हैं, मलेरिया है। ठीक है, अगर मलेरिया है तो मलेरिया की अगर आपको vaccine पहले से प्रोवाइड होगी तो आपको मलेरिया फ्यूचर में होगा ही नहीं। ठीक है, आपको मलेरिया होगा ही नहीं। लेकिन मलेरिया की आपकी vaccine नहीं होती तो यहाँ पर मलेरिया क्या होता है, मलेरिया को ठीक किया जाता है। जब आपको मलेरिया होता है तो आपको प्रॉपर उसकी दवाई दी जाती है और उसके बाद फिर आप ठीक होते हैं। तो दोनों ही केसेस क्या है, अलग है। एक vaccine क्या होता है, vaccine जब आपके आप लगाते हैं, वैक्सीनेशन जब करवाते हैं तो आगे फ्यूचर में वो बीमारी ना हो इसलिए vaccine जो है वो लगाया जाता है। और अगर आपकी आपको ऑलरेडी वो बीमारी हो चुकी है, कोई भी पर्टिकुलर डिसीज़ जो है वो ऑलरेडी अगर आपको हो चुकी है तो आपको मेडिसिन देकर क्या किया जाता है, ठीक किया जाता है। ठीक है, अब मूव करते हैं वैक्सीनेशन, vaccine के vaccine क्या होती है इसकी तरफ। ठीक है, तो ये सबसे पहले आपका डेफिनेशन है, कुछ डेफिनेशंस हैं जो जिसको हम देख लेते हैं। A vaccine is a biological preparation that provides active acquired immunity to a particular infectious disease. ठीक है, vaccine क्या होता है, एक बायोलॉजिकल प्रिपरेशन होता है जो कि हमको हमारी इम्यूनिटी को एक्टिव करता है किसी एक पर्टिकुलर इन्फेक्टियस डिसीज से। ठीक है, अब क्या होता है, अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है, a vaccine typically contains an agent that resembles a disease causing microorganism and is often made from weakened or killed forms of the microbe, its toxins or one of its surface proteins. ठीक है ना, ये जो पॉइंट है, ये जो सेकंड पॉइंट है आपका, इसको मैं आ, कुछ टाइम बाद आपको बताती हूँ ताकि आपको बहुत अच्छे से क्लियरली समझ में आ जाए।
नेक्स्ट मूव करते हैं हमारे थर्ड पॉइंट की तरफ। The agent stimulates the body's immune system to recognize the agent as a threat, destroy it, and to further recognize and destroy any of the microorganism associated with that agent that it may encounter in the future. ठीक है, जो एजेंट रहता है वो बॉडी के इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है और साथ में जो एजेंट है जो कि आपका वायरस कंटेन कर रहा है उसको रिकॉग्नाइज करता है कि वो क्या है, रिकॉग्नाइज करता है कि वो हमारे लिए एक थ्रेट है, वो हमारे लिए एक अच्छा, वो हमारे लिए अच्छी चीज़ें नहीं है, और फिर उसको डिस्ट्रॉय करता है, ख़त्म करता है। और आने वाले फ्यूचर में भी उसको रिकॉग्नाइज करना और डिस्ट्रॉय करना, चाहे वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो, बैक्टीरिया हो या जो भी, जो भी हो, उसको फर्दर रिकॉग्नाइज करके डिस्ट्रॉय करना ही काम होता है आपका vaccine का। ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं हम कॉन्सेप्ट सेकेंड पॉइंट को समझने से पहले अब हम पहले सबसे पहले देखते हैं antigen और antibody का कॉन्सेप्ट क्या होता है। ठीक है, तो क्या होता है antigen, क्या होता है? तो कोई भी बैक्टीरिया, वायरस या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म, चाहे वो डेड हो या फिर अलाइव हो, हमारी बॉडी में जब एंटर करते हैं तो उसे antigen कहेंगे। ठीक है, बैक्टीरिया, वायरस या माइक्रो ऑर्गेनिज्म, चाहे वो डेड हो या फिर अलाइव हो, हमारी बॉडी में जब एंटर करते हैं उनको कहा जाता है antigen. ठीक है, अब antibody क्या होती है? ठीक है, antibody क्या होता है? तो antibody ये हमारे लिए एक शील्ड जैसा काम करता है, एक प्रोटेक्शन की तरह काम करता है, जो कि इस antigen को मारने का काम करता है जो कि हमारे लिए हार्मफुल है। ठीक है, ये जो antigen है हो सकता है कि ये हमारे लिए क्या हो, हार्मफुल हो, हो सकता है नहीं भी हो, लेकिन ये जो वायरस और ये जो बैक्टीरिया है जब हमारी बॉडी में आते हैं तो इसको मारने का काम करता है हमारा antibody. ठीक है, antibody, अब antibody के लिए बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। antibody हमारे बॉडी में क्या करता है, एक शील्ड जैसा काम करता है कि वो antigen को रिकॉग्नाइज करता है और फिर उसको डिस्ट्रॉय करता है, मार देता है। ठीक है, तो antibody के लिए हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि antibody क्या हेरिडेटरी है। ठीक है, हेरिडेटरी है इन द सेंस पास होती आ रही है, जैसे जैसे आपके ग्रैंडफादर को थी, फिर आपके फादर में आई, फिर फादर में आई, ऐसा है क्या? तो ऐसा नहीं है। antibody जो है वो टाइम के साथ में इसको टाइम के साथ हमारे बॉडी में डेवलप होती है। ठीक है, ऐसा ये ये कोई antibody जो है वो ऐसी चीज़ नहीं है जो कि आपके पास में हो पहले से ही बाय बर्थ हो, antibody को आपका डेवलप करना पड़ता है। तो आप देखे होंगे जब छोटे बच्चे रहते हैं, जैसे कि इन्फेंट चाइल्ड रहते हैं, जस्ट बॉर्न हुए रहते हैं, ऐसे बच्चों को करीब एक से दो साल तक कंटिन्यूसली वैक्सीनेशन के लिए उनको लाना पड़ता है। ठीक है, उनको बहुत सारे वैक्सीनेशन लगते हैं, बहुत सारे vaccine जो है वो लगते हैं, जैसे कि पोलियो हो गया आपका, पोलियो हो गया आपका, और क्या है, टीबी के लिए लगता है। बहुत सारे वैक्सीन्स जो हैं जो आज के टाइम पे डेवलप हो गए हैं और फ्यूचर आज के टाइम पे डेवलप हो गए हैं और वैक्सीनेशन के लिए बच्चों को यहाँ पर लाया जाता है ताकि उनकी बॉडी में antibody जो है वो डेवलप हो सके, ठीक है। अब antibody अब antibody और antigen यहाँ पर क्या काम कर रहा है, अब अब देखिए, अब यहाँ पर हम आपको सेकंड पॉइंट पर लेके जाते हैं कि antigen और antibody क्या कर रहा है, ठीक है। देखिए, अब देखिए, एक जो vaccine रहती है उसमें टिपिकली एक एजेंट रहता है जिसमें a vaccine typically contains an agent, ठीक है। ये पॉइंट मैंने आपको रीड कर दिया था, क्या होता है देखिए। अब जो vaccine रहता है उसमें वो एक एजेंट रहता है जो कि एक डिसीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है। जो antigen, मैंने आपको कॉन्सेप्ट क्या बताया, antigen जो रहता है वो चाहे वो डेड हो या फिर अलाइव हो, हमारी बॉडी में जब एंटर करता है उसके बाद में antibody जो है वो स्लोली क्या है बनता है, ठीक है। स्लोली antibody हमारे बॉडी में बनता है। कब बनता है? जब antigen जो है वो हमारी बॉडी में एंटर करता है उसके बाद ही antibody जो है वो बनता है, ठीक है। antibody बनता है तो antibody जब तक बनेगा, नेचुरली जब तक बनेगा, तब तक हो सकता है कि ये antigen जो है वो हमारी बॉडी को डैमेज कर दे, हमारी हमारी बॉडी में कुछ जो डिसीज़ वो रिसेंबल करता है वो हमारी बॉडी में उस डिसीज वो डिसीज़ हो जाए। तो vaccine क्या करता है, vaccine जो है वो वो एक डेड antigen कैरी करता है, एक एजेंट कैरी करता है जो कि हमारे लिए हार्मफुल नहीं है, ठीक है। vaccine में वो एक एजेंट जो है वो क्या है, वो एजेंट तो वो एक antigen है जो कि हमारी जो कि उस पर्टिकुलर डिसीज़ के लिए होता है, ठीक है। जैसे कि अगर अगर टीबी है तो जो बैक्टीरिया जो बैक्टीरिया टीबी के लिए कॉज करने के लिए, जो टीबी को क्या करता है, टीबी की वजह से जो बैक्टीरिया की वजह से जो टीबी होता है उस एजेंट को वो क्या करेगा, vaccine vaccine में वो एजेंट रहता है और ऐसे एजेंट जो एजेंट है वो ऐसे फॉर्म पे रहता है ताकि वो हमारी बॉडी को कोई हार्मफुल इफेक्ट ना करे, ठीक है। हो सकता है कुछ माइनर माइनर हार्मफुल हो सकता है, जैसे कि आपको फीवर आना या फिर मतलब आपके लिए आपके एक दो दिन के लिए फीवर आना, या फिर हो सकता है आपको एक दो दिन के लिए एलर्जी वगैरह हो जाए, लेकिन वो बहुत ज़्यादा डैमेज हमारी बॉडी में नहीं करता है। तो यहाँ पर जो vaccine है वो एजेंट कंटेन करता है और फिर वो जब vaccine हम हमारे बॉडी में हम हम हमको लगता है तो वो हमारी बॉडी जो है वो उसके खिलाफ antibody बनाना स्टार्ट कर देती है, ठीक है। antibody बनाना स्टार्ट कर देती है, जिसके बाद हमारी जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो क्या हो जाता है, डेवलप हो जाता है उस पर्टिकुलर बैक्टीरिया, वायरस या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए। तो तो ये होता क्या है कि अगर फ्यूचर में कभी भी कोई जो antigen जो हमारे लिए हार्मफुल है, जो उस उस डिसीज़ को कैरी करके हमारी बॉडी में आता है, तो antibody हमें उससे प्रोटेक्ट करता है, क्योंकि antibody क्या है, हमारे पास पहले से ही हम, हम पहले पहले से ही हम, जो antibody है वो उस डिसीज़ के लिए पर्टिकुलरली उस डिसीज़ के लिए बन चुका है, तो हमारा जो antibody है वो उस हमको उस antigen से जो कि हमारे लिए हार्मफुल है या उस बैक्टीरिया माइक्रो ऑर्गेनिज्म से हमको बचाता है, ठीक है। और वैक्सीनेशन में, vaccine में यही काम हो रहा है। जो vaccine बनाई जा रही है वो क्या है आपका, उसमें वायरस है, ठीक है। अभी जो अभी के जो टर्म्स है उसके टर्म्स में अगर मैं आपको बता दूँ तो जो जो vaccine है उसमें एक वायरस है जो कि आपका जो कि हमारे लिए हार्मफुल नहीं है। अब हार्मफुल नहीं है तो हम हम तो हमारी बॉडी क्या करेगी, जब वो antigen हमारी बॉडी में आएगा तो हमारी बॉडी जो है वो antibody बनाना स्टार्ट कर देगी। और फ्यूचर में अगर एक्चुअल में कोरोना वायरस जो है अगर हमारी बॉडी में पड़ता है तो हमारी बॉडी ने ऑलरेडी हमारे अंदर क्या बना रखा है, antibody बना रखा है, तो फ्यूचर में हमें वो वायरस जो है वो इन्फेक्ट नहीं कर पाएगा और हम उससे सेफ रहेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपका जो vaccine के बारे में था जो मैं समझाना चाहती थी वो ख़त्म होता है। मुझे लगता है कि मैंने अपने आप को क्लियरली समझा दिया है, लेकिन अगर आपको समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.